एलो एन मेलकम माई नेम इस राज किवलानी एंड आम फ्रम विलाज जावडे कर डेवलेपर आज मैं आपको यश्विन होरीजोंते खराडी का 3BHK का सेंपल क्रेट का टूर करवा हूंगा यह 3BHK 953 स्क्वार फीट का कापेट स्पेस है जिसमें में एंट्रेंस में आपको 4 फीट वाइड एंट्रेंस डोर मिल जाता है और सेफ्टी सेक्यूरिटी के लिए हमने वीडियो दोर फोन दिया है और यहां पर हमने तोरन के लिए प्री इंस्टॉल हुक्स दे रखे हैं एंट्रेंस लॉबी आपकी काफी अच्छी स्पेशिस मिल जाएगी एंट्रेंस दोर्स दिये एक रहेगा आपका ओनर एंट्री दूसरा रहेगा आपका सेवेंट्स एंट्री जब आप गर में नहीं है तो सब्स इजी ली आ जाएंगी और सिरफ किचन का एकसिस करेंगी में अपार्टमेंट आपका लॉक रहेगा एंट्रेंस लॉबी में यहां पर हमने दिया है सैनिटाइजर सैनिटाइजेशन डेस्के लिए जो भी बाहर से आएगा यहां पर से अपार्टमेंट के अंदर जाएगा यह सर्वेंट्स एंट्री है एंड यहां पर किचन रहेगा तो अगर आप गर पे नहीं है एज ओनर वाइप दोनों वोर्किंग उनके लिए यह कंसेट काफी अच्छा है में डोर लॉक रहेगा एंड सर्वेंट सेंट्री ओपन रहेगी जिसमें आपका किचन एकसे रहेगा एकसे रहेगा एकसे रहेगी किचन में हमने एलशेप गेनाइट प्लाटफॉर्म दिया है जिसमें फूर्ट्स एंड वेजिटीबल के एर सर्कुलेशन रहेगा सामने की तरफ में हमने डिश वाशिंग मशीन का स्पेश दे रखा है एंड टैप का प्रोविजन भी दे रखा है पानी के लिए किचन में यह रहेगा आपका कुकिंग प्लाटफॉर्म यहां पर आजाएगा आपका सर्विंग प्लाटफॉर्म को अपर हमने वॉर्ट प्रोविजन दे रखा है दे रहे हैं आट प्लैटफॉर्म में हमने माइकरोव आज़ हमने दे रिखें यहां पर सर्विंग बिंडव है जिससे आप अपनी फैमिली को सब कर सकते डाइनिंग के पास में और यह रहेगा आपका में एंट्री अपाटमे यहां पर आपको वॉल पर वीडियो दोर फोन आ जाएगा बार से जो भी गेस्ट आता है उसका इमेज यहां पर पहले आपको देखा देन यू के बार दोर जैसा ही अम एंटर होते हैं यह काफी अच्छा की सब्सक्राइब करते हैं इसे कि आपको शेया ओर इंचों ङ्यामिक आपको इसे कंगती थेल्डर में अबंड दिया है थो प्रसुल को शना मरता है किसे निंग खुल को पर रूप करेंगा आपका ऊपर से रूफ कवर आएगा सो प्राइवेसी मेंटेन होती है आपकी मॉर्निंग की एक्सराइज योगा मेडिडेशन के लिए आप यह स्पेस काफी अच्छे से यूज कर सकते हैं सामने में यह ग्लास रेलिंग है स्टर्डी प्रीमियम लुक देता है आपको गुडन डिजाइन टाइल यह एंटी स्कीड रहें की वानिंग में आप टी कॉफी पीते हैं बैलकिनी में यहां पर आप लेज यूज कर सकते हैं एस वेल इस चार्जिंग पॉइंट के लिए अपने प्रोविजन भी दे रखा है आपको एट फीड हाइट के दिये हैं गर के अंदर आपका नेचुरल सनलाइट एस एर सर्कुलेशन काफी अच्छा मेंटें रहता है विकॉज ओफ लॉंग हाइट टेर्स के दोर्स लिविंग के फास में अपने डाइनिंग का स्पेस अलग से दिया है और डाइनिंग का स् घृными पेसर एस सकते हैं पूझा असपेस यूज सकते हैं यह अपके घर में रहते हैं तो पेट कि लिए ख्यक़्ी एडॉइज हो जाता है 3BHK में सबसे अच्छा आडवांटेज आपको यह मिलेगा फ्लैट में कहीं पे भी वेस्टेज नहीं है पैसेज को अच्छे से वेल उटलाइज किया है कहीं पे भी लंबी गली जो दिखती है पैसेज वो नहीं है बेसिन बाहर की दरफ दिया है वाश्रूम अंद फिट आउट्स हमने सारे रोका ब्रेंट के यूज किये हैं प्रीमियम रेंज शावर सारे बाक्रूंस में आएगा उपर में हमने स्पेस यूटलाइज की है लॉफ्ट में इंवर्टर बैटरी सेंटर वाइफाय राउटर यह सारी चीजें आपको लॉफ्ट के अंदर आ ज आपको दो विंडो दे रखिए सफोकेशन फील नहीं होगा क्रॉस वेंटिलेशन रहेगा कि रूम के अंदर भी एंड कि रूम में अगर आप यहां पर बंक बैड दालते हैं दो किड्स कैन इसीली स्टे हिर और आपको ओपन स्पेस काफी अच्छी मिल जाती है कि रूम में आपको स्टेडी टेबल का दो प्रोविजन मिल जाता है दोनों ही साइड में आपके स्टेडी टेबल आ जाएंगे यहां पर किड्स बैड आने के बाद आपको काफी अच्छी मुविंग स्पेस मिलती है किड्स को प्ले करने के लिए अभी मैं आपको मास्टर बेड रूम क में बेड पोडिशन के सामने टीवी वाल है एंड बेड पोडिशन है जो रहेगा नॉट में नहीं आएगा अपने वास्तू को फॉलो किया है और वाड्रोब अपका अंदर चला जाएगा वाड्रोब अंदर जाने से आपको स्क्वेर शेप का रूम मिलता है जिसमें मुव दे रखा है डोर का जो हाइट पीट है रूम में आपको काफी अच्छा एर सर्कूलेशन एज लाइट वेंटिलेशन मिल जाएगा बैल्कोनी से जो व्यूज रहेंगे खराडी लोकेशन के काफी अच्छे सिरीन व्यूज है मास्टर बेड्रूम का जो बैलकोनी है उसकी ज यहां पर हमने ग्रेनाइट काउंटर यूज किया है आप अपने सोप्स टॉयलेटरी इसली रख सकते हैं एडिशनली हमने आपको हैड्रा के लिए एलेक्रिक पॉइंट दे रखा है एस वेल इस मास्टर बात्रूम में हमने सोलर का होट वाटर प्रोविजन दे रखा है यह यह पर ड्राइन वेट एरिया के लिए टाइल ड्रॉब भी दे रखा है नहाते वगत आपका पानी यह पर फ्लो नहीं होगा यह एरिया पूरे रहे रहेगा एस विल इस लांडरी के लिए नीचे स्टोरेज स्पेस काफी अच्छा दे रखा है बात्रूम का स्पेस उतलाइ स्पेस आपको मिल जाती है यह दूसरा मास्तर रूम में इसका सबसे अच्छा पॉइंट यह है कि यहां पर आपको बैठने के लिए ग्रेनाइट का लेज मिल जाता है दो लोग आराम से आमने सामने बैठ सकते हैं और एंजॉय कर सकते हैं गार्डन का व्यू एर आरिया में टाइल ड्रॉप दे रखा है तकि ड्रायन वेट अरिया मेंटेंट रहे हमने रोका कंपनी के सीपी सैनेटरी वेर दी है चाया आएंगे आपको बैटरूं के दोनों ही साइड में हमने हमने चार्जिंग पॉइंस दे रखे हैं रोम होल लिवेंट एंग के तोजो किचन सब जगा पर हमने दो दो विंडोज दे रखें ताकि आपके गर में दूप और हवा अच्छी आएगी एस एर सर्कूलेशन काफी अच्छा रहेगा थेंक यू सो मच आइ होप यू लाइक दू प्री भी एच के आप यशिन वारीजोंते